हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा Haryana board class 10 science Hindi medium में जो है विज्ञान कहते हैं जिसको हम, इसके इम्पोर्टेंट MCQ क्वेश्चंस 2024 के लिए कंप्लीट बुक के हम करेंगे। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL Chapter. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं, अगर आपको Haryana Board क्लास ट्वेल्थ के किसी सॉरी क्लास टेंथ के किसी भी सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन या मॉडल पेपर सॉल्यूशन की वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से देख सकते हो। उसके अलावा आपको एक वेबसाइट बता देता हूं, गूगल पर जाकर सर्च कर लेना यह नाम C C L chapter dot com. इस वेबसाइट पर आपको Haryana Board क्लास टेंथ के लिए सारे सब्जेक्टों के important question, model paper, old paper, काफ़ी सारी चीज़ें मिलेंगी। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेक्शन में आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखे हुए मिल जाएंगे, MCQs वगैरह भी हैं प्रैक्टिस करने के लिए, MCQs विद आंसर हैं, क्वेश्चन आपको क्वेश्चन ही मिलेंगे। उसके अलावा ओल्ड पेपर्स में आपको जो है पुराने पेपर 2016 से 2023 तक के सारे पेपर मिल जाएंगे Haryana Board के। यहाँ पे मॉडल पेपर में लेटेस्ट मॉडल पेपर्स या सैम्पल पेपर कहते हैं जिनको, विद आंसर की आपको यहाँ पे मिल जाएंगे pdf में। उसके अलावा अब की बार हमने एक नया सेक्शन ऐड किया हुआ है, सोप का सेक्शन। इसके अंदर आप जो है Haryana Board क्लास टेंथ के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की पेड pdf खरीद सकते हो। इस वाले में पैसे लगेंगे आपके, फ्री नहीं है ये। और यहाँ पर आपको साइंस के जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस विद आंसर आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और एसएसटी के भी हमने अपलोड कर रखे हैं ऑलरेडी यहाँ पे, तो अगर परचेज करनी हो कर सकते हो। कोड यूज कर लेना परचेज के टाइम पे CCL25, ताकि तुम्हें pdf थोड़ी सस्ती पड़ जाए। उसके अलावा अगर यहाँ समझ नहीं आता भाई pdf कैसे खरीदनी है या कुछ भी गड़बड़ हो जाती है आपसे पेमेंट करने के बाद में भी, तो आप यहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हो। वेबसाइट पे ऊपर लिखा हुआ मिलेगा पेड pdf के लिए संपर्क करें, तो फ़ोन में खोलोगे तो बीच में ही मिल जाएगा ऊपर बिल्कुल टॉप में। तो इस पर क्लिक करके टेलीग्राम का लिंक दे रखा है यहाँ पे हमने, सीधा टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो जो भी समस्या आपको फेस करनी पड़ती है। तो वहाँ से डायरेक्ट भी खरीद सकते हो या फिर पेमेंट के बाद अगर कोई इशू होता है तो वहाँ पे रिजॉल्व कर दिया जाता है। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पे पहला जो पोर्शन है हमारे पास में केमिस्ट्री का पोर्शन है, केमिस्ट्री ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। चार चैप्टर जो शुरू के हैं वो केमिस्ट्री में आते हैं। वैसे कहने को तो एक ही किताब है, लेकिन इसके अंदर तीन सेक्शन बटे हुए हैं, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान, भौतिक विज्ञान, है ना। तो अब जो है फिलहाल हम रसायन विज्ञान केमिस्ट्री वाले पोर्शन को करते हैं। पहला चैप्टर है रासायनिक अभिक्रिया एवं समीकरण। मैं जो है यहाँ पे सिर्फ क्वेश्चन और आपको डायरेक्ट आंसर बताऊंगा। ऑप्शंस को आप प्रैक्टिस कर लेना वेबसाइट से जाके, बार बार एक दो बार जब प्रैक्टिस करोगे ना आपको अच्छे से याद हो जाएंगे और आपको आइडिया भी लग जाएगा इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे। इनमें से कई सारे जो क्वेश्चन आपको एग्जाम में भी देखने को मिलेंगे, तो इनको अच्छे से पढ़ के जाना है, अच्छे से तैयारी करके जानी है। लोह चूर्ण पर थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ ताकि आपको सही से दिख जाए।
चलो अब देखते हैं यहाँ पे लोह चूर्ण पर, लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है? तो क्या होता है? हाइड्रोजन गैस और आयरन, आयरन क्लोराइड बनता है। अगली जो है कि रिएक्शन दे रखी है हमको P B N O three two और एक रिएक्ट होती है P B O plus N O four N O two plus O two. यह अभिक्रिया कौन सी है, इसमें क्या हो रहा है? तो इसमें क्या हो रहा है? ऊष्मीय वियोजन हो रहा है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है F E two O three plus two A L अभिक्रिया होती है और A L two O three plus two F E बनता है। तो ऊपर दी गई अभिक्रिया में किसका अपचयन हुआ है? तो किसका हुआ है? F E two O three का। बुझे हुए चूने का सूत्र क्या है? ये जो है ना कुछ ऐसे नाम मिलेंगे आपको, वॉशिंग सोडा, ब्लीचिंग पाउडर वगैरह वगैरह, ये नाम याद करके जाने हैं। एमसीक्यूज में वैसे तो आपको सारे कवर कराने की मैं कोशिश करूंगा, और अगर कोई रह जाएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो वीडियो आएगी उसमें मैं सारे क्वेश्चंस कवर करूंगा, उसमें आपके ये टॉपिक्स भी कवर रहेंगे। तो आपको बस अच्छे से पढ़ के जाने हैं, ठीक है ना, याद रख के जाने हैं। बुझे हुए चूने का सूत्र याद कर लेना अच्छे से, सी ए ओ एच टू। श्वसन निम्न में से किस प्रकार की अभिक्रिया है? श्वसन यानी सांस लेना, जो सांस लेते हैं तो वो कैसी अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी। तेल एवं वसा युक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है? ताकि जो है उनको उपचयन होने से बचाया जा सके, ऑक्सीजन के साथ मिलने से जो खराब हो जाती है वो चीज़ें, तो उससे बचाया जा सके। अगला प्रश्न देखते हैं, two A G B R अभिक्रिया करता है और two A G plus B R two बनती है जो कि गैस है। ऊपर दी गई अभिक्रिया का उपयोग होता है, ये अभिक्रिया किस लिए करते हैं हम, किस काम आती है? वो है श्याम श्वेत फोटोग्राफी में, यानी ब्लैक एंड वाइट जो फोटो खींचते थे ना पहले के ज़माने में, आपके दादा के टाइम में जो फोटो होती थी उस टाइम पे जो है इस अभिक्रिया का इस्तेमाल होता था, और फिर वो ब्लैक एंड वाइट फोटो छापी जाती थी कागज़ के ऊपर, तो उसमें ये काम आती थी आपकी। निम्न में से ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कौन सी है? तो वो कौन सी है? वनस्पति द्रव्य का कंपोस्ट में विघटन। Z N plus C U S O four अभिक्रिया होती है Z N S O four plus C U, ये कौन सी अभिक्रिया है? ये है विस्थापन अभिक्रिया। ये सबसे कॉमन है ये वाली अभिक्रिया जो कि ज़्यादातर हमें देखने को मिलती है और ईजी भी आइडेंटिफाई करनी। किस प्रक्रिया को रोकने के लिए चिप्स की थैली में नाइट्रोजन गैस भरी जाती है? तो कौन सी है? उपचयन। इनमें से कौन सी संतुलित रासायनिक समीकरण अवस्था संकेतों के साथ सही है, यानी कि सिंबल वगैरह सारी चीज़ें किस अभिक्रिया में सही दे रखी है ऑप्शन में? वह है ऑप्शन सी, यानी कि सी ओ गैस है प्लस टू एच टू जो कि गैस है, और तीस, ती, तीन सौ चालीस एटमॉस्फेरिक का जो है प्रेशर है, यहाँ पे दबाव है, और अभिक्रिया होने के बाद में C H three O H बनता है जो कि एक लिक्विड है, यानी कि द्रव्य है। तो इस तरीके से ये वाली अभिक्रिया हमारी जो है सही समीकरणों संकेतों के साथ दे रखी है। अगला चैप्टर देखो, अम्ल, क्षारक एवं लवण। ये एक चीज़ ध्यान रखना, पहला और दूसरा, इन दो चैप्टरों से MCQ या छोटे क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं। तीसरे चैप्टर से तो ठीक ठाक ही आता है, ज़्यादा इज्जत है नहीं इस चैप्टर की। फोर्थ चैप्टर में से बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, लेकिन ज़्यादातर लॉन्ग क्वेश्चन मिलते हैं हमको। स्पेसिफाइड आपकी साइंस की ऐसे ही अलग अलग सेगमेंट में है। अभी फिलहाल केमिस्ट्री कर रहे हैं तो इसलिए बता दिया, उसके बाद हम बायो में आएंगे तो बायो में भी बता दूंगा, ठीक है।
एक विलय के पीएच का मान नौ है, यह विलय कैसा है, यह विलयन कैसा है, तो कैसा है ये दुर्बल क्षारीय है। पीएच स्केल के बारे में अच्छे से पढ़ के जाना, पीएच पैमाना जो है कहाँ पे अम्लीय है, कहाँ पे क्षारीय है, कहाँ पे न्यूट्रल जो होता है, तो वो पढ़ के जाना अच्छे से, वो काम का है, उसके रिगार्डिंग क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। उसके अलावा आपकी बुक में जो है ना एक टेबल मिलेगी जिसके अंदर अलग अलग चीज़ों में बताया गया है कि इसमें ये अमल होता है, उसमें ये होता है, तो वो वाली टेबल भी अच्छे से पढ़ के जानी है। उसमें से भी मैंने देखा है ज़्यादातर टाइम मोस्टली हाईएस्ट चांस रहते हैं इस चैप्टर में, उस टेबल से एक क्वेश्चन जरूर मिलता है, हर बार का सीन मैंने देखा है, तो अब की बार भी चांस है मिल जाएगा, तो टेबल को पढ़ लेना, एनसीईआरटी बुक में आपको दी हुई मिलेगी अलग अलग चीज़ों की। वैसे तो मैंने ऑलमोस्ट पूरी टेबल को यहाँ पे डाइवर्सिफाई करके एक्सप्लेन किया हुआ है, ताकि आप अगर ना भी पढ़ते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं, काम चल जाएगा। एसिडिक का एसिटिक अम्ल पाया जाता है, एसिटिक अम्ल किसमें पाया जाता है, सिरके में। सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, सिट्रिक अम्ल नींबू के अंदर। टार्टरिक अम्ल किसमें पाया जाता है, टार्टरिक है इमली में। अपच का उपचार करने, अपच होता है खाना नहीं पचता उसको कहते हैं अपच, तो उसका उपचार करने के लिए निम्न में से किस औषधि का प्रयोग करते हैं, तो वो है एंटासिड N A H C O three. ये जो केमिकल है इसका नाम क्या है, जो पॉपुलरली जिसको जानते हैं वो है बेकिंग सोडा। जल की स्थायी कठोरता को हटाने के लिए किस सोडियम यौगिक का उपयोग किया जाता है, तो वो करते हैं N A two C O three dot ten H two O, इसका जो है यूज करते हैं। उस पदार्थ का नाम बताइए जो क्लोरीन से अभिक्रिया करके विरंजक चूर्ण बनाता है, तो कौन सा है वो, बुझा हुआ चूना। वैसे जो है ना देखो इनके फॉर्मूले साथ में लिखे हुए हैं, जिप्सम का ये है, बुझे हुए चूने का ये है, बिना बुझा हुआ चूना ये है, चूना पत्थर ये है आपका, ठीक है। तो ये जो है ना आपको ये जो फॉर्मूलेज हैं इनके साथ में याद कर लेना, जिप्सम के फॉर्मूला कौन सा है बुझाओ, क्योंकि ये एग्जाम में डायरेक्टली भी पूछ लेते हैं, इसलिए MCQ काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपका। निम्नलिखित में से विरंजक चूर्ण का रासायनिक सूत्र कौन सा है, तो कौन सा C A O C L two. इनमें से कौन सा विलयन अम्लीय प्रकृति का है, तो कौन सा है नींबू का रस। जल की स्थायी कठोरता हटाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं, अभी वैसे हम पढ़ के आए थे ऊपर, लेकिन उसका जो है नाम हमसे पूछ लिया, पिछली बार लिख के पूछा हुआ था एन ए करके जो था ना, तो अभी है सोडियम कार्बोनेट। बिना बुझे हुए चूने का रासायनिक सूत्र बता दो, क्या है, सी ए ओ, कैल्शियम ऑक्साइड भी कहते हैं इसको। इनमें से कौन सा लवण नहीं है, तो कौन सा नहीं है, सिरका। बेकिंग सोडे का रासायनिक नाम बता दो, तो वह है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। तीसरा चैप्टर देखो, धातु और अधातु। अब तक के मैंने लगभग तीस पेपर देखे हैं, तीस से भी ज़्यादा ही कुछ होंगे, और एक बार आया था भाई पेपर में, मतलब अनधोखे आ गया होगा, ऐसा काम है। तो ऐसा ही हाल है, तीसरे चौथे चैप्टर से MCQ वगैरह बहुत दुर्लभ मिलते हैं, पहले दूसरे में से ही आते हैं इस चैप्टर में, इस सेक्शन में से। तो लोह चूर्ण पर तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल डालने से क्या होता है, तो क्या होता है, हाइड्रोजन गैस और आयरन क्लोराइड बनता है। अगला चैप्टर देखो, कार्बन और उसके यौगिक।
मीथेन का जो है आणविक सूत्र क्या है, फॉर्मूला पूछा है सी एच फोर। केवल कार्बन एवं हाइड्रोजन वाले सभी कार्बन यौगिक कहलाते हैं, उनको कहते हैं हाइड्रोकार्बन। एथेनॉल का प्रकार्यात्मक समूह कौन सा है? एथेनॉल में होता है ओ एच, जो फंक्शनल ग्रुप जो होते हैं। अगला जो है हमारे पास पांचवा चैप्टर आ चुका है, ये बायोलॉजी कह लो जीव विज्ञान से जो है ये सेक्शन है आपका, जैव परक्रम। पादप में जाइलम उत्तरदायी है, किसके लिए होता है? जाइलम और फिलोम दोनों को पढ़ लेना। जाइलम जो है जल का वहन करता है, फिलोम जो है भोजन का वहन करता है। पायरुवेट के विखंडन से यह कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा देता है और यह क्रिया होती है, तो उस क्रिया को क्या कहते हैं, कहाँ पे होती है, मतलब माइटोकॉन्ड्रिया में, जिसको हम कोशिका का जो है ऊर्जा घर भी कहते हैं। चावल, आलू और ब्रेड में मुख्यतः क्या पाया जाता है, तो क्या मिलता है उसमें? कार्बोहाइड्रेट मिलता है। पक्षी किससे बहुत निकट से संबंध रखते हैं, यानी कि कौन सी प्रजाति से, तो वो है सरीसृप से। अगला चैप्टर देखते हैं, नियंत्रण एवं समन्वय। निम्नलिखित में से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि नहीं है, तो कौन सी नहीं है, कोई सी नहीं है इनमें से, तो ऑप्शन के हिसाब से डिपेंड करेगा, ऑप्शन जिस हिसाब से आएंगे उस हिसाब से आपको आंसर अटेम्प्ट करने रहेंगे। भूख से संबंधित केंद्र किस में स्थित होता है, तो कहाँ होता है? अग्र मस्तिष्क में। मस्तिष्क के तीन हिस्से होते हैं ना, अग्र, मध्य और पश्चिम, तो अग्र वाले मस्तिष्क में होता है भूख से संबंधित काम। मेरु रज्जा किससे रक्षित होती है, सबसे पॉपुलर क्वेश्चन है ये आपका इस चैप्टर का और ज़्यादातर टाइम देखने को मिलता है। मेरु रज्जा कहाँ पर सुरक्षित रखी जाती है, के कशेरुक दंड में या फिर रीढ़ की हड्डी में। या करके मैंने इसीलिए लिखा है, कभी इसको रीढ़ की हड्डी लिख देते हैं, कभी कशेरुक दंड लिख देते हैं कन्फ्यूज करने के लिए, बट दोनों ही एक ही चीज़ है। रीढ़ की हड्डी के अंदर आपकी मेरु रज्जा सुरक्षित रहती है। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन वृद्धि का संमन करता है, तो कौन सा हार्मोन है, वो है इनमें से कोई नहीं। और अब इन्होंने देखो हाईलाइट नहीं किया हमको कि किसका हार्मोन है, भाई इंसानों के नहीं है ये हार्मोन, जो ऑक्सीन, साइटोकाइनिन, जिबेरेलिन है, ये पौधों के हार्मोन है। और ये जो है ये तीनों जो तीन हार्मोन है ये तीनों के तीनों वृद्धि करने के काम आते हैं, जबकि ये कह रहे हैं कि भाई रोकता कौन सा इनमें से, कोई सा नहीं रोकता इनमें से, तो, तो ये तीनों नाम जरूर याद रखने हैं, बहुत काम के नाम है, एग्जाम में पूछे जाने के बहुत चांसेज हैं। निम्नलिखित में से कौन सा हार्मोन पादपों की वृद्धि में सहायता करता है, ऑक्सिन, जिबरेलिन, साइटोकाइनिन, ये देखो वही सेम ऑप्शन बस इन्होंने ऊपर नीचे करके दिए हुए हैं ये सभी, तो क्या है ये सभी। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि वृद्धि हार्मोन स्रावित करती है, तो कौन सी ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि। निम्नलिखित में से कौन सा पश्चिम मस्तिष्क का भाग नहीं है, तो इनमें से कौन सा नहीं है, वो है कोई सा भी नहीं। बाकी जो है अगर होता तो पता होना चाहिए, थोड़ा डायग्राम वायग्राम देखोगे तो याद आएगा तुमको। तंत्रिका के कोशिका का कौन सा भाग ज्ञानेंद्रियों से सूचना को उपार्जित करता है, तो कौन सा होता है, द्रुमिका। वैसे तो इसका डायग्राम भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम के लिए। वैसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की जो वीडियो मिलेगी ना उसमें मिल जाएंगे आपको इंपॉर्टेंट डायग्राम, क्वेश्चंस वगैरह सब कुछ कवर्ड है उस वीडियो में। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि हार्मोन और एंजाइम दोनों स्रावित करती है, तो कौन सी है, अग्नाशय।
हमारे शरीर में नियंत्रण एवं समन्वय का कार्य हार्मोन तथा खालिस्तान द्वारा होता है। हार्मोन के साथ क्या होता है? तंत्रिका तंत्र, दोनों मिलके जो है नियंत्रण का कार्य करते हैं। लार आना कौन सी क्रिया है? तो कैसी क्रिया है वो? प्रतिवर्ती एवं अनैच्छिक दोनों है, यानी कि आपकी मर्जी के हिसाब से जो है लार नहीं आ सकती, वो चलती रहेगी। निम्नलिखित में से किसके कारण पेड़ों की पत्तियां मुरझा जाती है? तो किसके कारण? एब्सिसिक अम्ल के कारण। निम्नलिखित में से कौन सा भावी पररोह है? तो इनमें से कौन सा है? प्रांकुर। कौन सा हार्मोन पादपों में वृद्धि का संदमन करता है? तो कौन सा करता है? एब्सिसिक अम्ल। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? तो कौन सी ग्रंथि है वो? अग्नाशय। अगला चैप्टर देखते हैं। अगला चैप्टर ये सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर आपका जो छठा चैप्टर था ना, इंपॉर्टेंट चैप्टर है एमसीक्यूज के हिसाब से या छोटे क्वेश्चन के हिसाब से। अब अगले जो चैप्टर है जीव जनन कैसे करते हैं, शुक्राणुओं का उत्पादन कहाँ पे होता है, इसमें से भी कई सारे एमसीक्यू मिलेंगे आपको, ज़्यादा नहीं आते, ठीक ठाक आते हैं, इसमें से डायग्राम वगैरह थोड़े ज़्यादा पूछते हैं। शुक्राणुओं का उत्पादन कौन करता है? तो कौन करता है? इनमें से तो कोई सा नहीं करता, ठीक है, ऑप्शन के हिसाब से डिपेंड करेगा। ब्रायोफिल्म में कलिका कहाँ पर पैदा होती है? तो कहाँ पर होती है? पत्ते में। प्लाज्मोडियम किससे विभाजित होता है? तो कौन से तरीका होता है? बहुखंडन द्वारा। निम्नलिखित में से किसमें बहुखंडन होता है? तो वो भी है प्लाज्मोडियम में ही, मतलब उल्टा ऊपर का नीचे करके पूछ सकते हैं क्वेश्चन को। अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, तो किसमें होता है? यीस्ट के अंदर। निम्नलिखित में से किसमें पैदा होने वाले जीव आनुवंशिक रूप से अलग होते हैं? तो किसमें होते हैं? लैंगिक जनन के अंदर। गर्भधारण रोकने के लिए निम्नलिखित में से किसमें कॉपर टी को स्थापित किया जाता है? तो किसमें करते हैं? इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन के हिसाब से ऑप्शन पे डिपेंड करेगा। प्लेसेंटा किसमें धसा होता है? तो किसमें होता है? गर्भाशय में। प्लेसेंटा किसके स्थानांतरण में सहायता करता है? तो वो है ये सभी, यानी ऑक्सीजन, ग्लूकोज और अपशिष्ट पदार्थों के। निम्नलिखित में से किस वाहक द्वारा पर परंपरा पर परागण संपन्न होता है? तो किसके द्वारा होता है? ये सभी, यानी वायु, जल, प्राणी, किसी के माध्यम से भी हो सकता है। परागकोश में होते हैं, तो क्या कहाँ होते हैं? परागकण, इसके अंदर जो है परागकोश के अंदर परागकण पाए जाते हैं। पराग नलिका का बीजांड की ओर वृद्धि करना उदाहरण है, किसका उदाहरण है? रसायनुवर्तन का उदाहरण है। निम्नलिखित में से कौन मानव में नर जनन तंत्र का भाग है? तो इनमें से कौन सा है? शुक्रवाहिका, शुक्रवाहिका है जो आपका आंसर है। मानव में निषेचन कहाँ होता है? तो कहाँ होता है? फैलोपियन ट्यूब में। लेस्मोनिया में जनन किस में, किससे होता है? तो किस तरीके से होता है? द्विखंडन द्वारा। बहुखंडन इनमें से किस में होता है? प्लाज्मोडियम में होता है। पुनर् पुनरुद्भवन किसमें पाया जाता है? तो किसमें पाया जाता है? प्लेनेरिया में।
अगला जो चैप्टर है अनुवांशिकता, इस चैप्टर से बस पूछो ही मत, ना तो क्वेश्चन ढंग के आते, चार पांच क्वेश्चन मैंने बता रखे आपको मेन मेन वीडियो में, वो देख लेना। और MCQ तो आते ही नहीं है, मतलब सबसे कम नंबर का देखा जाए तो यही चैप्टर आता है, ज़्यादा इज्जत है नहीं इस चैप्टर की, लेकिन क्वेश्चन आता है एक, तीन नंबर का आ जाए या दो नंबर का आ जाए, बस वही आता है और कुछ नहीं आता इस चैप्टर से, ठीक है। अगला चैप्टर देखो तुम, हमारा पर्यावरण, इसमें से भी ठीक ठाक आता है हमारा, लेकिन हाँ क्वेश्चन ईजी आते हैं इस चैप्टर के। तो निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक पारितंत्र नहीं है? तो इनमें से प्राकृतिक कौन सा नहीं है? खेत। निम्नलिखित में से किसमें सीएफसी का प्रयोग किया जाता है? तो किसमें? रेफ्रिजरेटर में। निम्नलिखित में से कौन पर्यावरण मित्र व्यवहार कहलाते हैं? तो कौन से हैं? उपरोक्त सभी, यानी कि कपड़े के थैले का प्रयोग करना, बिना जरूरत के लाइट और पंखे बंद करना, विद्यालय तक पैदल जाना, ये सभी। भाई विद्यालय दूर हो तो क्या हो फिर, अगर दस बारह किलोमीटर हो, जैसे आप लोग बसों में जाते हो, जाते होगे, कोई तो होगा ऐसा भी स्टूडेंट जो दूर तक जाता होगा, काफ़ी दूर होगा उनका स्कूल, तो ऐसे में भाई पैदल कैसे जाएंगे पर्यावरण के चक्कर में हम, इससे बढ़िया साइकिल ले लो भाई, पर्यावरण ही बचाना है तो। चलो आगे बढ़ते हैं, ये पैदल ही भेजेंगे नहीं तो। निम्नलिखित में से कौन सा केवल जैव निम्नीकरण पदार्थों का समूह है? तो वो कौन सा है? लकड़ी, घास, केले के छिलके। निम्नलिखित में से कौन सा अजैव निम्नीकरण पदार्थों का समूह है? ये पता तो होगा, अजैव और जैव, जैव जो खत्म हो जाते हैं टाइम के साथ में, अजैव जो खत्म नहीं होते, पड़े रहते हैं ऐसे ही। तो ऐसे इनमें हो गया एल्यूमिनियम का डिब्बा, प्लास्टिक, कांच की बोतल। वे जीव जो जटिल कार्बनिक पदार्थों को सरल अकार्बनिक पदार्थों में बदलकर मिट्टी में मिला देते हैं, उनको हम क्या कहते हैं? अपमार्जक कहते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, सूर्य के प्रकाश और क्लोरोफिल की उपस्थिति में अकार्बनिक पदार्थों से कार्बनिक पदार्थों का निर्माण करने वाले जीवों को कहते हैं, तो क्या कहते हैं उनको हम? उत्पादक कहते हैं। द्वितीय उपभोक्ता कौन से पोषी स्तर पर आते हैं? तो कौन से पे आते हैं? तृतीय स्तर पर। शाकाहारी जो है कौन से पोषी स्तर पर आते हैं? तो वो आते हैं द्वितीय स्तर पर। निम्नलिखित में से कौन सा तीसरे पोषी स्तर पर आता है? तो कौन आता है? द्वितीय उपभोक्ता। निम्नलिखित में से कौन ओजोन परत को क्षति पहुंचाता है यानी हानि पहुंचाता है? वो है आपका क्लोरोफ्लोरोकार्बन CFC। निम्नलिखित में से कौन सा अजैव निम्नीकरण है? तो कौन सा है वो? कांच। निम्नलिखित में से कौन आहार श्रृंखला का निर्माण करता है? यानी कि श्रृंखला वाइज आपको बताना है, तो वो है घास, बकरी और मानव। कौन सा कृत्रिम पारितंत्र है इनमें से? कृत्रिम का मतलब बनाया हुआ खुद का, तो वह है बगीचा। निम्नलिखित में से कौन पोषी स्तर से संबंधित है? तो कौन सा है? प्राथमिक उपभोक्ता जो है पोषी स्तर से संबंधित है। कौन सा प्राकृतिक पारितंत्र है इनमें से? तो प्राकृतिक कौन सा है? तालाब। ठीक है, ये थे आपके क्वेश्चन बायोलॉजी सेक्शन से, जीव विज्ञान सेक्शन से। इस चैप्टर में से भी ज़्यादातर MCQ ही मिलते हैं या वन मार्क्स के क्वेश्चन, एट मैक्स दो नंबर का बड़ा क्वेश्चन नहीं आता इन चैप्टर, इस चैप्टर से। ठीक है, अब आगे देखते हैं भौतिक विज्ञान वाला पोर्शन। भौतिक विज्ञान में पहला जो चैप्टर है प्रकाश, परावर्तन और अपवर्तन, तीन नंबर के या पाँच नंबर का क्वेश्चन इसमें से मिलता है हमको। मोस्ट कॉमन तो तीन नंबर का क्वेश्चन आता है, MCQ आज तक आया ही नहीं है कभी इसमें से। ठीक है, तो शायद अब की बार भी ना ही आए। और ये मैं ऐसा नहीं बता रहा भाई कि पिछले साल नहीं आए या उससे पिछले साल नहीं आए, भाई तुम पिछले दस साल देख लो कभी नहीं आए, इतना बुरा हाल है इस चैप्टर का। तो मैंने ऐसा ही काम चलाओ एनालिसिस करके नहीं दिया हुआ आपको, पूरा डिटेल के साथ बता रखा है कि हाँ यहाँ से आते हैं, यहाँ से ज़्यादा आते हैं। अब नेक्स्ट जो चैप्टर है चैप्टर टेन, मानव नेत्र और रंग बिरंगा संसार। इस ये फिजिक्स का सबसे पॉपुलर चैप्टर है, एमसीक्यूज बनाने वालों का सबसे पसंदीदा चैप्टर, ठीक है। इसमें से क्वेश्चन, बड़े क्वेश्चन नहीं आते, इसमें से बस आते हैं एमसीक्यू, बहुत बहुत ज़्यादा एमसीक्यू जो आते हैं वो इसी पोर्शन से आते हैं मोस्ट ऑफ टाइम। तो अभिनेत्र लेंस रेटिना पर किस प्रकार का प्रतिबिंब बनाता है, तो कैसा बनाता है वो, वास्तविक और उल्टा। इसके लिए आपको जो है ना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के अंदर मैंने कुछ टेबल दे रखी है, उसको पढ़ लेना। वैसे बुक में जो है मिल जाएंगे अलग अलग लेंस कैसी टेबल वो बनाते हैं, कैसी इमेज बनाते हैं, प्रतिबिंब बनाते हैं, उनका जो है आकार कैसा रहता है, काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं उन टेबल्स के अंदर, उनको पढ़ लेना। उनके बिना आप इनमें थोड़े उलझे रहोगे, थोड़ा सा चांस है, ज़्यादा नहीं है। वैसे वो इस चैप्टर में नहीं है, पिछले वाले में है, तो उसमें से तो आएंगे नहीं, लेकिन हाँ वो पढ़नी है फिर भी, वैसे याद आ गई थी मेरे को। देखो वो जो है ना पिछले चैप्टर में है, मैं गलती से इसमें बता दिया आपको, पिछले वाले में है, लेकिन उसमें से क्वेश्चन आते हैं इसलिए मेरे से बताई गई वो वो काम की है आपकी टेबल्स। दो टेबल मैंने दे रखे हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली वीडियो देख लेना, वहाँ पे पता लगेगा, ठीक है। इस वाले में से जो है आपको उनको पढ़ के आने की जरूरत नहीं है, वो इस चैप्टर का अलग ही मैटर। इसमें आंख वाला डायग्राम जरूर अच्छे से करना, वो उसमें से ज़्यादा पूछते हैं, या फिर परावर्तन अपवर्तन के नियम वगैरह, सिंपल बेसिक होते हैं, इतने हार्ड नहीं आते। स्वच्छ आकाश का रंग नीला होता है, प्रकाश में क्या होता है उसकी वजह से, प्रकीर्णन के कारण। आकाश का रंग नीला होता है प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। प्रकाश के किस प्रभाव के कारण तारे टिमटिमाते हैं, तो कौन सा होता है, अपवर्तन। आंख का वह भाग जो आंख में प्रवेश करने वाली प्रकाश की मात्रा को नियंत्रित करती है, तो उसको हम क्या कहते हैं, पुतली। सूर्योदय के समय सूर्य का रंग लाल किस कारण से दिखाई देता है, तो वह है प्रकीर्णन के कारण। ज़्यादातर में तो प्रकीर्णन ही मिलेगा आपको आंसर। नेत्र का वह भाग जो पुतली के आकार को नियंत्रित करता है उसको कहते हैं पारितारिका, परितारिका। सूर्यास्त के समय सूर्य का लाल रंग या सूर्योदय के समय दोनों में सेम ही लॉजिक आपका प्रकीर्णन का। वह पतली झिल्ली जिससे होकर प्रकाश नेत्र में प्रवेश करता है उसको कहते हैं स्वच्छ मंडल। दूरदृष्टि दोष में नहीं दिखाई देती है, क्या नहीं दिखाई देती है आपको, निकट की वस्तुएं, यानी कि जौन सा दोष है, निकट दृष्टि दोष है तो निकट की जो है, मतलब बेसिकली ये कह रहे हैं दूरदृष्टि दोष है, दूर की जो वस्तुएं हैं वो दिखाई देती हैं, निकट दृष्टि दोष है निकट की वस्तुएं दिखाई देती है, बाकी नहीं दिखता, तो ऐसे मामला रहता है इनका। आगे बढ़ते हैं, अगला जो क्वेश्चन है सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य और उसके आसपास के आकाश का रक्ताभ, रक्ताभ होता है लाल रंग का आसमान प्रतीत होने के कारण मुख्य का मुख्य कारण कम तरंग द्रव्य के प्रकाश का खालिस्तान है, तो क्या होता है यहाँ पे, प्रकीर्णन होता है। देखो क्वेश्चन वही थे सिंपल से भाई, सूर्यास्त का लाल रंग क्यों होता है, लेकिन इन्होंने इतना टेढ़े तरीके से क्वेश्चन घुमाया हुआ ना, इस टाइप से क्वेश्चन घुमा सकते हैं एग्जाम में, ध्यान रखना। कभी अब की बार थोड़ा प्रचलन ज़्यादा सा हो गया एग्जाम में क्वेश्चन घुमाने का, तो ध्यान रखना, थोड़ा लॉजिक के साथ समझ के जाना, ठीक है।
वह व्यक्ति जो विभिन्न रंगों को पहचान करने में असमर्थ है तो कौन सी बीमारी से ग्रस्त है वो? रंग रंगांधता, यानी कि रंगों से अंधा है, ठीक है। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य के रक्ताभ होने का कारण प्रकाश की कौन सी किरणों का ज़्यादा प्रकीर्ण होना है? तो किरणें पूछ ली हमने, अभी तक तो पढ़ा था प्रकीर्ण होता है, लेकिन कौन, अब पूछ लिया कौन सी किरणें होती हैं, तो वह नीला रंग का ज़्यादा होता है, तो इस वजह से होता है ये। किसी व्यक्ति के नेत्र में के क्रिस्टलीय लेंस का धुंधला होना नेत्र के किस रोग को दर्शाता है? तो क्या हो रखा है उसको? मोतियाबिंद हो रखा है। तारों के टिमटिमाने का मुख्य कारण है प्रकाश का अपवर्तन। निकट दृष्टि दोष में दिखाई नहीं देती कहाँ की वस्तुएं? दूर की वस्तुएं। जोन सा दोष है बस वही दिखता है, निकट वाले में निकट का दिखता है, दूर वाले में दूर का दिखता है, सीधा ऐसे याद रख सकते हो। अग्रिम सूर्योदय, अग्रिम सूर्योदय का मतलब है सूर्य का उदय होने से पहले ही सूर्य का उदय दिखाई देना, ठीक है, तथा विलंबित सूर्यास्त यानी सूर्य अस्त हो चुका है लेकिन उसके बाद भी सूर्य दिखाई दे रहा है, इसके पीछे का मुख्य कारण क्या है? वो है अपवर्तन। अग्रिम सूर्योदय और विलंबित सूर्यास्त का मुख्य कारण है प्रकाश का अपवर्तन। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ लेंस बनाने के लिए उपयोग नहीं किया जा सकता? तो कौन सा है? मिट्टी। मिट्टी में से दिखेगा नहीं ना तुमको कुछ भी आर पार, इसलिए। अभिनेत्र लेंस की फोकल दूरी में परिवर्तन किया जाता है, तो पक्ष्माभी पेशी द्वारा। सफ़ेद रंग को सात रंगों में बांटना, उसको हम क्या कहते हैं? उसको कहते हैं विक्षेपण। मानव नेत्र जिस भाग पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनाते हैं उसको क्या कहते हैं? उसको दृष्टिपटल कहते हैं। अंतिम पंक्ति में बैठे विद्यार्थी को श्यामपट पढ़ने में कठिनाई होती है। श्यामपट होता है बोर्ड, ठीक है, उस पर पढ़ने में दिक्कत हो रही है। यह विद्यार्थी कौन सी बीमारी से जूझ रहा है? आखिरी में बैठा है तो इसको दूर का नहीं दिख रहा है ना, तो कौन सा दोष है इसको? निकट दृष्टि दोष है, निकट का दिख रहा है, दूर का नहीं दिख रहा है। किसी सामान्य व्यक्ति दृष्टि के लिए निकट बिंदु होता है वो है 25 सेंटीमीटर। वैसे कहा जाता है कि आपको किताबें वगैरह पढ़ते हो 25 सेंटीमीटर की दूरी लगभग होनी चाहिए, उससे कम दूरी में पढ़ोगे तो आंखें खराब होने के चांसेस होते हैं। और इस चैप्टर से आपने अगर देखा होगा MCQ सबसे ज़्यादा है बाकी चैप्टर्स की बजाय, क्यों? क्योंकि मोस्ट ऑफ टाइम इसी चैप्टर से MCQ आते हैं, ठीक है। ये चैप्टर फेमस ही MCQs के लिए है सिर्फ, और कुछ नहीं है इस चैप्टर में। अगला चैप्टर देखो विद्युत। विद्युत वाले में फॉर्मूला जरूर याद करके जाना, इस चैप्टर के बहुत काम आएंगे। न्यूमेरिकल आएगा तो इसी चैप्टर से आएगा। न्यूमेरिकल के लिए आप इंटरनल क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस कर सकते हो, वैसे मैं आपको समझा दूंगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में, और भी सुविधा रहेगी। निम्न में से कौन विद्युत ऊर्जा को नहीं दर्शाता है? तो कौन नहीं दर्शाता? आई स्क्वायर अपॉन आर. निम्न में से कौन विद्युत शक्ति को नहीं दर्शाता है? तो कौन सा है? P is equal to I square R T. निम्नलिखित में से कौन सा विद्युत शक्ति को नहीं दर्शाता? कौन नहीं है? P is equal to I R square. किसी विद्युत बल्ब का अनु अनुमंताक 220 वोल्ट 200 वाट है, जब इसे 110 वोल्ट पर प्रचलित प्रचालित करते हैं तब इसके द्वारा उपभोक्त शक्ति कितनी होती है? तो कितनी खाता है ये? 50 वाट खाता है उस सिनेरियो में।
एक तांबे के तार का अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल उतना ही रखते हुए उसकी लंबाई दुगनी कर दी जाए तो उसकी प्रतिरोधकता पर क्या फर्क पड़ेगा? तो प्रतिरोधकता पर कुछ भी फर्क नहीं पड़ेगा, वो उतनी की उतनी ही रहेगी। यदि किसी एल्यूमिनियम के तार की लंबाई को यथावत रखते हुए, यथावत यानी जैसी है उतनी रखते हुए अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल को डबल कर दिया जाए तो उस तार की प्रतिरोधकता पर क्या फर्क पड़ेगा? तो कुछ नहीं पड़ेगा, अब भी वो उतनी ही रहेगी। विद्युत ऊर्जा के व्यापारिक मात्रक एक किलोवाट आवर, जिसको हम मीटरों में एक रीडिंग बुलाते हैं ना, तो एक किलोवाट आवर को एक रीडिंग बुलाते हैं बेसिकली हम, उसका मान क्या है, उसकी वैल्यू हमसे पूछी है, वो है ए और बी दोनों, यानी कि तीन पॉइंट छः इंटू दस की पावर छः वाट सेकंड में अगर गिन रहे हो तो ये आएगा, और इसको जो है जूल में भी आप बोल सकते हो, यानी जूल का ही अल्टरनेट जो है नाम है ये वाट सेकंड, तो दोनों ही रहेंगे। किसी धातु के एक समान चालक का प्रतिरोध निर्भर करता है, किस पर करता है? वो है उपरोक्त सभी पर, यानी कि चालक की लंबाई कितनी है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कितना है, पदार्थ की प्रकृति कैसी है, किस टाइप का पदार्थ है उस पर। विद्युत शक्ति का मात्रक है, मात्रा यूनिट वगैरह जरूर पढ़ के जाना इस चैप्टर से, काफ़ी काम आएंगी। विद्युत शक्ति का मात्रक कौन सा है? वाट। विद्युत प्रतिरोध का एसआई मात्रक कौन सा है? ओम। विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या है? वो है एम्पियर। विद्युत आवेश का एसआई मात्रक क्या है? वो है आपका कूलाम्ब। अगला जो चैप्टर है चैप्टर ट्वेल्व, विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव। इनमें से कौन सा यंत्र विभवांतर को मापने के लिए उपयोग में लाया जाता है? तो कौन सा होता है? वोल्ट मीटर। विभवांतर का एसआई मात्रक क्या है? वो है हमारा वोल्ट। तो ये थे हमारे टोटल एमसीक्यूज, पूरी कंप्लीट बुक के मैंने करा दिए हैं एक ही वीडियो के अंदर। बाकी अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन की प्लेलिस्ट से देख लेना। अगर चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपको pdf खरीदनी है पेड वाली, उसके अंदर आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन विद आंसर मिल जाएंगे। देखो हिंदी मीडियम की अभी अगर इंस्टेंट ही देख रहे हो तो नहीं शायद मिलेगी या नहीं मिलेगी, लेकिन हाँ थोड़े टाइम में हम यहाँ पे अवेलेबल करा देंगे। इसमें आना आपको शॉप वाले सेक्शन में Haryana Board में, ठीक है। तो Haryana Board में जो है जैसे ही आप आ जाओगे तो यहाँ पे आपको लिखा हुआ मिल जाएगा। अभी देखो ये ब्लैक कलर में देख रहे हो आप इसको, साइंस की जो है हमने इंग्लिश मीडियम वालों के अपलोड कर रखी है यहाँ पे, और हिंदी मीडियम ब्लैक कलर में है, ये ऑरेंज कलर में हो जाएगा, समझ लेना ये अपलोड हो चुकी है यहाँ पे pdf, चेक कर लेना जब हो जाएगी तो यहाँ पे आपको पता लग जाएगा, ठीक है। एग्जाम से दो तीन दिन पहले हम कोशिश कर रहे हैं जितनी जल्दी हो सके, थोड़ा सा काम रहता है pdf के ऊपर, आंसर क्योंकि क्रॉस चेक भी करने पड़ते हैं, गलत ना हो जाए वो चीज़ें भी देखनी पड़ती है ना थोड़ी, तो वो चीज़ है, तो इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है। बाकी जो है जल्द ही हम यहाँ पे pdf अवेलेबल करा देंगे, जिसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ आपको आंसर मिलेंगे, MCQs विद आंसर सारी चीज़ें उसमें मिल जाएंगी। उस pdf को अच्छे से करके जाओगे तो एग्जाम में बढ़िया स्कोर करके आओगे आप, ठीक है। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना अगर नहीं कर रखा है तो। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।